Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, नीट 23 का एग्जाम सेवंथ मई 23 को है और इसके application form जल्द स्टार्ट होने वाले हैं। अगर आप भी नीट 23 की एग्जाम में पार्टिसिपेट करना चाह रहे हैं और application form फिल करना चाह रहे हैं तो आपको application form बड़े ही ध्यान से फिल करना है। application form फिल करते समय किसी भी प्रकार की गलती ना करें। अगर किसी प्रकार की मिस्टेक होती है तो ये आपको admission के टाइम में प्रॉब्लम हो सकती है और प्रिपरेशन के टाइम में भी आपको टेंशन बनी रहेगी। अब application form फिल करते समय कौन-कौन से Documents Upload करने हैं, इस विषय पर इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे। तो नीट का application form फिल करते समय ये छह प्रकार के डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं। इनके जो इमेज हैं वो स्कैन करके फिर अपलोड करने होंगे। तो ये डॉक्यूमेंट्स से कौन-कौन से हैं, इस विषय पर इस वीडियो में हम इन डॉक्यूमेंट्स के बारे में बारी-बारी से चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ अपलोड करना है और पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ अपलोड करना है। तो दो तो आपके फोटोग्राफ हो गए, स्कैन करके अपलोड करने हैं। इसके बाद में लेफ्ट और राइट थंब की अंगुली और अंगूठे का निशान आपको अपलोड करना है, सिग्नेचर अपलोड करने हैं। इसके अलावा जो कैंडिडेट पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से हैं, विकलांग हैं, उनको, अ, पीडब्ल्यूडी कैटेगरी का सर्टिफिकेट अपलोड करना है। इसके अलावा कैटेगरी सर्टिफिकेट भी अपलोड करना है और टेंथ की मार्कशीट या सर्टिफिकेट अपलोड करना है। अब इनके बारे में हम बारी-बारी से बात करें कि इनके लिए क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए। तो इसमें जो पोस्ट कार्ड साइज का और पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ है वो 10 से 200 केबी के बीच में होना चाहिए। पासपोर्ट साइज का फोटोग्राफ छोटा होता है और पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ बड़ा होता है। तो इसमें जो, अ, फोटो आपको बनवानी है वो फोटो क्लिक करवानी है, उसमें नेम होना चाहिए आपका। इसके बाद में कौन सी तारीख को आपने ये फोटो ली है ये इसमें मेंशन होना चाहिए। जनरली इसमें 1 जनवरी 2023 के बाद का फोटो ही माना जाएगा। तो आप जब application form स्टार्ट होंगे तब आप नया फोटो बनवा लें और फोटो पे अपना नाम लिख के जिस दिन आप ये फोटो, अ, बनवा रहे हैं उसका यहाँ डेट मेंशन करवा लें। फोटोग्राफ्स है वो क्लियर होना चाहिए और इसका जो बैकग्राउंड है वो वाइट बैकग्राउंड होना चाहिए इसमें। इसके बाद में जो, अ, लेफ्ट थंब और राइट थंब के अंगुली और अंगूठे, इसका आपको इमेज अपलोड करना है। एक वाइट पेपर पर दोनों हाथ की अंगुली और अंगूठे आपको, अ, इम्प्रेस करके फिर इनको अपलोड करना है। इसके बाद में सिग्नेचर अपलोड करने हैं, वो 4 से 30 केबी के बीच में होने चाहिए और जो, अ, थंब और फिंगर इंप्रेशन है वो 10 से 200 के बीच में होना चाहिए इसमें। इसके बाद में आपको सर्टिफिकेट्स अपलोड करने हैं। तो जो नीट के, अ, कैटेगरी हैं, जो नीट की कैटेगरी है वो 5 कैटेगरी होती हैं इसमें। वो होती है U R, E W S, O B C, S C, S T. तो इनमें यू आर का कोई सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करना होता है, लेकिन E W S, O B C, S C, S T इन चार कैटेगरी का आपको सर्टिफिकेट अपलोड करना है नीट का application form फिल करते समय। तो जो यूआर का तो कोई सर्टिफिकेट अपलोड नहीं करना है, लेकिन ईडब्ल्यूएस और OBC का जो सर्टिफिकेट अपलोड करना है, SC ST का सर्टिफिकेट अपलोड करना है, इनका परफॉर्मा इंफॉर्मेशन बुलेटिन में दिया होता है और वो स्टेट का भी परफॉर्मा इसमें मान्य होता है। किसी किसी स्टेट में परफॉर्मा अलग होता है तो स्टेट का परफॉर्मा भी इसमें मान्य है। अब इसमें SC ST की जो Validity है सर्टिफिकेट की वो लाइफ टाइम के लिए होती है, यानी कि SC ST के सर्टिफिकेट की कोई Validity नहीं होती है। अगर आपके पास एक बार बना हुआ है तो वो अपलोड कर सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो EWS और OBC के सर्टिफिकेट होते हैं, इनकी जो Validity होती है वो फाइनेंशियल ईयर के अकॉर्डिंग वन ईयर होती है। तो नीट में जो आपको OBC और EWS के सर्टिफिकेट अपलोड करने हैं वो एक जनवरी 2023 के बाद में बने हुए होनी चाहिए। ये कट ऑफ डेट रहती है EWS और OBC के सर्टिफिकेट की। पिछले साल भी यही कट ऑफ डेट रही थी जनवरी के बाद में, यानी फर्स्ट जनवरी के बाद में। लेकिन किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपके पास में EWS और OBC का सर्टिफिकेट पुराना है तो आप पुराना सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं, उसके साथ एक डिक्लेरेशन अपलोड कर सकते हैं। डिक्लेरेशन का मतलब यह है कि अभी आपके पास में ये सर्टिफिकेट नहीं है और इसको आप बाद में बनवा के, admission के टाइम में बनवा के आप admission के टाइम में इसको प्रोड्यूस कर देंगे, ऐसा आप इसमें डिक्लेरेशन दे सकते हैं OBC और EWS कैटेगरी के कैंडिडेट्स। अगर आपके पास में सर्टिफिकेट पुराना है तो, तो वो पुराना सर्टिफिकेट भी अपलोड कर सकते हैं, या फिर ये डिक्लेरेशन भी दे सकते हैं कि मैं ये सर्टिफिकेट प्रोड्यूस कर दूंगा admission के टाइम में, तो इस प्रकार का डिक्लेरेशन भी आप दे सकते हैं EWS और OBC कैटेगरी के कैंडिडेट्स। तो ये हो गई सर्टिफिकेट की बात। इसके बाद में जो PWD कैंडिडेट्स हैं वो भी अपना सर्टिफिकेट अपलोड कर, कर सकते हैं। ये जो PWD कैंडिडेट्स हैं उनका सर्टिफिकेट बाद में बनेगा, लेकिन जो उनके पास में इनिशियली सर्टिफिकेट है वो यहाँ अपलोड कर सकते हैं। बाद में जो बोर्ड है वो बोर्ड द्वारा एक सर्टिफिकेट इश्यू होगा, वही माना जाएगा। इसके अलावा अगर आपके पास सर्टिफिकेट है तो वो सर्टिफिकेट आप अभी अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद में टेंथ का मार्कशीट या सर्टिफिकेट अपलोड करना है तो वो टेंथ का मार्कशीट या सर्टिफिकेट दोनों में से कोई एक अपलोड कर सकते हैं। अगर किसी किसी स्टेट में दोनों एक ही होते हैं तो मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। अगर किसी स्टेट में सर्टिफिकेट अलग होता है, मार्कशीट अलग होती है, तो वो आप सर्टिफिकेट अपलोड कर सकते हैं। तो इसमें टेंथ की मार्कशीट भी मान्य है और सर्टिफिकेट भी मान्य है। दोनों में से जो आपके पास सर्टिफिकेट है तो सर्टिफिकेट अपलोड कर दें, अदरवाइज मार्कशीट है तो मार्कशीट अपलोड कर दें। तो ये जो छह सात प्रकार के डॉक्यूमेंट्स हैं यही अपलोड करने हैं आपको NEET 23 के लिए। अभी आपको कोई भी डॉक्यूमेंट्स बनवाने की जरूरत नहीं है। आप admission के टाइम में OBC और EWS का सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। SC ST का सर्टिफिकेट अगर आपके पास अवेलेबल है तो वो बनवा कर अवेलेबल है तो वो अपलोड कर दें, नहीं तो ये नया बनवा कर आप अपलोड कर सकते हैं। तो ये जानकारी थी कि NEET 23 में कौन कौन से Documents Upload होंगे, क्या अभी हमें बनवाने हैं या फिर कब बनवाने हैं, इसके बारे में मैंने पूरी जानकारी दे दी है। ये जैसे ही application form स्टार्ट होंगे मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी बताऊंगा कि कैसे कैसे आपको ये application form फिल करना है ताकि किसी प्रकार की कोई मिस्टेक ना हो, और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको अपलोड करने हैं, ये मैं आपको पूरा का पूरा प्रोसीजर ये समझा दूंगा। तो जैसे ही ये स्टार्ट होंगे मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ नए वीडियो में, आपसे फिर मुलाकात होगी। लेकिन जाते जाते आपको ये बता दूं कि अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि इस प्रकार की इंफॉर्मेशन NEET 23 के रिगार्डिंग हर प्रकार की इंफॉर्मेशन हम लेके आएंगे जो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेंगी। तो मिलेंगे नए अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।